दोस्तों, जैसा कि हम देखते हैं कि हमें चाहिए न्याय। जी हाँ, और जल्द से जल्द मिल जाए और बिना खर्चे के मिल जाए, तो ऐसी कौन सी प्रक्रिया है? जी हाँ, हमारे संविधान में एक ऐसी मंशा को क्या किया गया है, चरितार्थ किया गया है, जिसके जरिए हम आसानी से क्या कर सकते हैं, न्याय ले सकते हैं, अपनी समस्या को न्यायाधीश महोदय के सामने रख सकते हैं। वो है विधिक सहायता सेवा केंद्र के जरिए। जी हाँ, कोर्ट परिसर में देश का कोई भी कोर्ट हो, चाहे सेशन कोर्ट हो, चाहे हाई कोर्ट हो और चाहे सुप्रीम कोर्ट हो, सभी जगह यह व्यवस्था लागू है। इसमें जो व्यक्ति विशेष लाभ लेना चाहता है उन्हें अपनी आय का ब्यौरा देना होता है कि महोदय हम गरीब तबके से हैं, निम्न आय वर्ग से हैं, मध्यम आय वर्ग से हैं, इनकम टैक्स नहीं देते, हमारी सालाना इनकम इतनी है, अतः हम किसी कारण से इस केस में फंस गए हैं, झूठे केस में फंस गए हैं या हमें न्याय नहीं मिल रहा। इसी बात को लेकर विधिक सहायता सेवा केंद्र ने ऑनलाइन शिविर में क्या है, एसिड हमलों के पीड़ितों को मिलने वाली सुविधाओं के बारे में बताया। जी हाँ, जैसा कि 15 से 19 सितंबर तक सिस्को वेव वेवेक्स एप्लीकेशन के माध्यम से, सिस्को वेवेक्स एप्लीकेशन के माध्यम से ऑनलाइन विधिक जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। इसमें रोजाना राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण नई दिल्ली द्वारा संचालित विभिन्न योजनाओं की ऑनलाइन जानकारी दी जाएगी। इसी क्रम में में मंगलवार को लीगल सर्विस, जी हाँ दोस्तों, इसी क्रम में मंगलवार को legal service to victims of acid attack scheme 2016 पर सिविल न्यायाधीश एवं न्यायिक मजिस्ट्रेट मालाखेड़ा देवेंद्र कुमार द्वारा जानकारी दी गई। इसमें एसिड हमलों के पीड़ितों को राष्ट्रीय, राज्य, जिला और तालुका स्तर पर क्षतिपूर्ति के लिए मौजूद प्रावधानों एवं योजनाओं के तहत विधिक सहायता, चिकित्सा सुविधा और पुनर्वास सुविधा प्राप्त करने में सक्षम आदि के बारे में विस्तार पूर्वक बताया गया। जी हाँ, नालसा आदिवासियों के अधिकारों का संरक्षण और प्रवर्तन के लिए विधिक सेवाएं स्कीम 2016 पर प्राधिकरण प्राधिकरण सचिव रेणुका सिंह हुड्डा ने जानकारी दी। उन्होंने नालसा स्कीम में आदिवासियों के अधिकारों का संरक्षण और प्रवर्तन के लिए विधिक सेवाएं सेवाएं पर प्रतिभागियों को बताया कि जनजातियों को न्याय दिलाने में विधिक सेवा प्राधिकरण की महत्वपूर्ण भूमिका है। योजना का मुख्य उद्देश्य जनजातियों तक न्याय की पहुंच सुनिश्चित करना है। जी हाँ, अगर आप भी चाहते हैं विधिक सहायता और कानूनी सहायता, यानी ये कह दूं फ्री में वकील, कानूनी परामर्श, तो आपको जाना होगा विधिक सेवा सहायता केंद्र में। जी हाँ, इसके अलावा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक में काफ़ी योजनाएं भी बताई गई है, जिसके जरिए क्या है आप जान सकते हैं अच्छी खासी योजनाओं के बारे में, ऑनलाइन आवेदन के बारे में। इसी के साथ DK Hindi news dot com पर भी देख सकते हैं आप ऑनलाइन फार्म भरने की जानकारी, और साथ ही सब्सक्राइब कर लें DK Hindi news YouTube channel को, जिससे क्या है आपको ज़्यादा से ज़्यादा जानकारियाँ मिल सकेगी कि किस तरह आपको जल्दी सुलभ सरल तरीके से न्याय मिल सके, आपका पैसा खर्च ना हो, क्योंकि पीड़ित व्यक्ति के पास पैसा भी नहीं होता और कोई सिफारिश भी नहीं होती। ऐसे में आपको मिलेगा क्या है विधिक सेवा सहायता केंद्र के जरिए सहायता, और वो भी बिल्कुल निःशुल्क। जी हाँ दोस्तों, अगर कोई दिक्कत आए तो आप कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं ज़्यादा जानकारी के लिए। इसके अलावा आपको विशेष रूप से किसी वकील महोदय से परामर्श लेना है तो भी आपको यह सुविधा उपलब्ध करा दी जाएगी।